तो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम लोग सीखने वाले हैं कि किस प्रकार से आप लोग अपने नाम का डीजे वॉइस बना सकते हैं। जैसे कि अगर आप लोग कोई भी गाना सुनते हैं और उसमें DJ Shashi, DJ Vikas, DJ DK Raja ऐसे बोलता है, उस प्रकार का नाम आप लोग अपने नाम से अपने नाम से कैसे वोकल बना सकते हैं, ये सारी चीज़ें मैं आप लोग को इस वीडियो में बताने वाला हूँ। और किस प्रकार से गाने में अपने नाम को सेट कर सकते हैं, ये भी चीज़ें मैं आप लोग को इस वीडियो में बताऊँगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना होगा। डाउनलोड करने के लिए आपको प्ले स्टोर पे जाना होगा। तो चलिए प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद से आपको सर्च बार में सर्च करना है वन डी एम, ठीक है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं one D M browser search करना है। सर्च करने के बाद से यहाँ पर ब्राउज़र आ जाएगा। तो आपको फर्स्ट वाला ब्राउज़र भी आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। नहीं तो एक नीचे आएंगे तो यहाँ पर ये वाला ब्राउज़र है, देख सकते हैं। इस पर आपको क्लिक करना है और इसको डाउनलोड कर लेना है। तो मैंने ऑलरेडी इसको डाउनलोड करके रखा है, तो सिंपली मैं क्या करूँगा, ओपन कर लूँगा। ओपन करने के बाद से कुछ इस प्रकार से ओपन नहीं होगा, मैं आपको बता देता हूँ, कुछ इस प्रकार से ओपन होगा, ठीक है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो आपको सिंपली यहाँ पर एक ब्राउज़र का फीचर दिया है, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद से कुछ इस प्रकार से इंटरफेस ओपन होगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर इसके सर्च बार में सर्च करना है ओडाकास्ट। तो चलिए मैं ओ डबल डी और कास्ट सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद से कुछ इस प्रकार से ओपन होगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर ये वाला, ये वाला फर्स्ट वाला जो वेबसाइट है जो लिखा हुआ है, मैं आपको सही तरीके से बता दूँ, ये वाला, ये वाला यहाँ पर आपको ये वाला पढ़ना होगा, ठीक है। ओडाकास्ट टी टी एस डेमो, आपको इस पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद सब कुछ इस प्रकार से इसका इंटरफेस ओपन होगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो आपको इस यहाँ पर एक एरो का आइकन है, इस पर आपको क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार से इसका इंटरफेस होगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर जो लिखा हुआ है वोकल, यहाँ पर आपको जो संगीता इंडियन लिखा हुआ है, इस पर आपको क्लिक करना होगा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद से आपको यहाँ पर संगीता इंडियन सेलेक्ट कर लेना होगा। तो चलिए संगीता इंडियन आपको सिलेक्ट कर लिए, और मैंने इसको पहले यूज किया, इसलिए मैं आपको बता दूं कि मेरे में ऑलरेडी संगीता इंडियन सिलेक्ट सिलेक्ट था, तो आप लोग भी सिलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद से यहाँ पर लैंग्वेज आपको इंग्लिश में रखना है, जैसे आप देख सकते हैं ये वाला इंग्लिश। उसके बाद से आपको यहाँ पर जिस नाम से आप अपने वोकल को बनाना चाहते हैं, जैसे डीजे विकास, डीजे डीके राजा, या जो भी आपको यहाँ पर लिखना है, जिस नाम से बनाना चाहते हैं वो आपको यहाँ पर लिख देना है। जैसे मैं यहाँ, यहाँ पर लिखूँ डीजे डीके राजा, लिख देता हूँ डी डीजे डी राजा मैंने यहाँ पर लिख दिया। यहाँ पर मैंने डीजे डी के राजा लिख दिया। लिखने के बाद से आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद से आपका वोकल बन जाएगा।
DJ DK Raja.
देख सकते हैं ये कैसा बोला है, लेकिन यहाँ पर आपको ये लैंग्वेज सही नहीं है, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर संगीता इंडियन सेलेक्ट करेंगे क्योंकि संगीता इंडियन हट चुका है। यहाँ पर मैंने लिख दिया। अब फिर से इसको क्लिक करेंगे। यहाँ पे
DJ DK Raja.
देख सकते हैं कितना अच्छा बोल रहा है। लिखने के बाद, बोलने के बाद से देख सकते हैं ऊपर यहाँ पर एक डाउनलोड के ऊपर यहाँ पर एक वन नाम का ऑप्शन है, तो इस पर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद से आपका जो वोकल बोला है यहाँ पर आप देख सकते हैं डाउनलोड का ऑप्शन दे दिया है। तो सिंपली हम यहाँ थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, डाउनलोड पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो नाम था जो हम लोगों ने लिखा था वो यहाँ पर हम नाम लिख देंगे, जिससे कि हमको पता चले कि इसी नाम से हमने बनाया है। तो डीजे डी के राजा यहाँ पर हम लिख देंगे। लिखने के बाद से यहाँ पर स्टार्ट पे क्लिक करेंगे। स्टार्ट पे क्लिक करने के बाद से ये जो फाइल है यानी वोकल है वो डाउनलोड हो जाएगा। तो चलिए इसको सुनते हैं।
DJ DK Raja.
तो आप देख सकते हैं कितना अच्छे तरीके से ये यहाँ पर बन चुका है। तो आप जो नाम यहाँ पर बनाना चाहते हैं वो आप बना सकते हैं। जैसे मुझे बनाना है अपने नाम से, देखते हैं वो बनता है कि नहीं। डीजे चाहे ए के सिंह में लिखता हूँ, DJ A K Singh, DJ A K Singh, और यहाँ पर स्टार्ट पे क्लिक करेंगे।
DJ X Singh.
तो इससे ही नहीं बोल रहा है, तो क्यों नहीं बोला है कि इसको फिर से बड़ा लेटर में लिखेंगे और फिर से देखेंगे।
DJ AK Singh.
देख सकते हैं कितना अच्छा लिख दिया। तो सिंपली हम लोग यहाँ पर क्लिक करेंगे और इसको फिर उसी प्रकार से थ्री डॉट पे क्लिक करके और डाउनलोड का ऑप्शन जो है इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो नाम था वो हम लोग यहाँ पर लिख लेंगे, सबको काट के डीजे ए के सिंह यहाँ पर मैंने लिख दिया। स्टार्ट पे क्लिक किया। स्टार्ट करने के ओके पर क्लिक करेंगे। ओके करने पर क्लिक करने के बाद से ये भी यहाँ पर डाउनलोड हो गया। सो तो दोस्तों आप इस प्रकार से आप अपने नाम से बना सकते हैं जो भी आपको बनाना है।
DJ AK Singh.
जैसे यहाँ पर डीजे विकास लिख दीजिए या जो भी लिखना है आप लिख सकते हैं। अब चलिए हम इसको कैसे हम अपने किसी भी गाने में सेट कर सकते हैं वो चीज़ें हम लोग सीखते हैं। तो चलिए हम बाहर आ गए। बाहर आने के बाद से पहले इस डाटा को मैं बंद कर देता हूँ और यहाँ पर मैंने डाटा को बंद कर दिया और एयरप्लेन मोड में लगा दिया जिससे कि कॉल ना आए। अब क्या करेंगे, अपने एफ एल स्टूडियो मोबाइल को ओपन करेंगे। तो हमने एफ एल स्टूडियो मोबाइल को ओपन किया। ओपन करने के बाद से आप देख सकते हैं कि ये रहा गाना और इसी गाने के अंदर हम लोग लगाएंगे। और इस गाने को मैंने आप लोग को रिमिक्स करके भी बताया था और इफेक्ट्स उफेक्ट्स कैसे लगा सकते हैं वो सारी चीज़ें मैंने आपको बताया था।
अब चलिए इसको लगाना कैसे है इसके अंदर, तो उसके लिए आपको प्लस यहाँ पर उस वोकल को ऐड करना होगा एफ एल स्टूडियो मोबाइल के अंदर। तो ऐड करने के लिए यहाँ पर जाएंगे और इन इनपुट का ऑप्शन यहाँ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद से यहाँ पर थ्री डॉट लाइन पे क्लिक करके यहाँ पे आपके जो फ़ोन का ब्राउज़र है वहाँ पर आपको चले जाना है। वहाँ पर जाने के बाद से आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद से उस ब्राउज़र का फाइल दिख जाए, जाए दिख जाएगा। मैं आपको दिखा देता हूँ। ये रहा ब्राउज़र का फाइल, इसके अंदर आपको चले जाना है। इसके अंदर जाने के बाद से यहाँ पर म्यूजिक लिखा है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है और जितने भी सारे आप वोकल बनाए होंगे इसके अंदर आपको दिख जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो अभी हम लोगों ने जो बनाया ये वाला है, देख सकते हैं। तो सिंपली हम इस पर क्लिक करेंगे, ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद से ये जो वोकल है वो गया होगा आपका माई सैम्पल के अंदर। तो चलिए देखते हैं कि वहाँ पर है कि नहीं। उसके लिए प्लस के पर क्लिक करेंगे, ऑडियो क्लिप पे जाएंगे और यहाँ पर माई फाइल के अंदर जाएंगे और माई सैम्पल के अंदर और सुन देखते हैं कि यहाँ पर हमारा वोकल है कि नहीं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं,
DJ A K Singh
और जो हम लोगों ने अभी लोड किया ये वाला है,
DJ A DJ A K Singh DJ A K Singh
ये वाला हम लोगों ने ऐड किया। ऐड करने के बाद से अब क्या करेंगे, ये वाला फालतू का जो पार्ट्स है पीछे वो काट देंगे और सुन सकते हैं कैसा साउंड कर रहा है।
DJ A
simply मैं आपको सुनाऊँ तो add भी हो चुका है।
DJ A K Singh
अब इसको लगाना कैसे है, तो लगाने के लिए सबसे पहले हमको देखना है कि हमारा गाना जो चलता है वो उस किस जगह पर हम लोग लोग लगाएंगे इस वोकल को कि अच्छा लगे। तो जैसे कि यहाँ पर मैं आपको सुनाऊँ, ये साइलेंट है, इसको हटा देता हूँ। तो आपको बताऊँगा जहाँ से हमारे पैटर्न चल रहा है, यानी हम जो म्यूजिक चल रहा है गाने का, वहीं पर हम लोग लगाएंगे तो अच्छा लगता है। जैसे कि फर्स्ट में आप लगा सकते हैं, मैं साउंड को थोड़ा कम कर देता हूँ जैसे कि, और इसको थोड़ा गाने का जो वॉल्यूम है वो मैं माइनस एटी कर देता हूँ। अगर लगाना चाहते तो यहाँ पर लगा सकते हैं, लेकिन यहाँ पर नहीं लगाइएगा तो सबसे अच्छा रहेगा। आप यहाँ से लगा सकते हैं ये वाला। और लगाने के जो तरीका होता है वो होता है कि जहाँ से आपका पैटर्न चेंज हो रहा है, जैसे कि यहाँ से आपका पैटर्न चेंज हो रहा है तो यहाँ पर हम लगा, लगा लगाएंगे, ठीक है। जहाँ पर हमारा किक चल रहा है यहाँ पर, यहाँ पर मैं लगाऊंगा तो सबसे अच्छा रहेगा। तो चलिए हम इस वोकल को यहाँ पर लाएंगे खींच के और इसको जूम करेंगे। जूम करने के बाद से इसको थोड़ा देखिए, जूम करने के बाद से हमारा जो वोकल है यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। तो इसको हम खींच के, ये दस नंबर जो ट्रैक है इसके खींच के इसके सामने हम कुछ इस प्रकार से लगा, ला, ला कर यहाँ पर सेट कर देंगे।
और इस आगे का जो पार्ट है उसको काटेंगे नहीं, क्योंकि इसके अंदर देखिए इसका वेव दिखाई दे रहा है थोड़ा थोड़ा पतला सा ऊपर नीचे, इसके अंदर भी थोड़ा बहुत साउंड है, तो इसको हम काटेंगे नहीं, यहाँ पर सही से सेट कर देंगे। अब इसको सुनेंगे,
DJ A K Singh
हो गया। अब इसके अंदर हमको इफ़ेक्ट लगाना है कि जिससे कि हमारा वोकल और भी थोड़ा अच्छा लगे। तो उसके लिए सबसे पहले हम इस पर क्लिक करेंगे, एडिट पे जाएंगे और इसको जूम करेंगे और यहाँ से लेकर यहाँ तक हम इसको सिलेक्ट कर देंगे। सिलेक्ट करने के बाद से आपको यहाँ पर एक प्लस का आइकन दिखाई दे रहा होगा, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर नॉर्मलाइज का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके इसको नॉर्मलाइज कर देंगे। नॉर्मलाइज करने के बाद से इसका वेव देख सकते हैं, पहले कितना छोटा था अब कितना लंबा हो चुका है। हो जाने के बाद से फिर से सुनेंगे तो कैसा बजेगा,
DJ A K Singh
थोड़ा ये और अच्छा हो गया, सुन लीजिए,
DJ A K Singh DJ A
हो गया। अब इसको हमने सेलेक्ट किया, इसको डिसेबल कर देंगे। अब इसके अंदर हमको इफ़ेक्ट लगाना है, तो चलिए लगाते हैं। तो इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे, प्लस के आइकन पर क्लिक करके सबसे पहले लेवलर को डाल देंगे, उसके बाद फिर प्लस के आइकन पर क्लिक करके यहाँ पर रिवर्ब डाल देंगे। रिवर्ब डालने के बाद से ये जो मिक्स किया है इसको हम तीस रखेंगे मिक्स को, और फिर से प्लस के आइकन पर क्लिक करके यहाँ पर लेंगे प्राइम क्यू। प्राइम क्यू लेने के बाद से यहाँ पर डिफ़ॉल्ट पर क्लिक करके यहाँ पर हम लेंगे low low and high boost लिखा है, इस पर क्लिक करेंगे और इसको ऊपर कर देंगे। फिर प्लस के आइकन पर क्लिक करके यहाँ पर लेंगे कंप्रेसर, तो कंप्रेसर पर क्लिक करके यहाँ पर डिफ़ॉल्ट पे क्लिक करके यहाँ पर डिफ़ॉल्ट कर देंगे, ये इस पर क्लिक करके। तो अब इसको हम सुनेंगे तो कुछ इस प्रकार से साउंड करेगा।
DJ A K Singh DJ A K Singh
तो देख सकते हैं कितना अच्छा तरीके से ये बोलने लगा। अब इसको अगर आप गाने में सुनते होंगे तो किसी गाने में एक बार, दो बार, तीन तीन चार बार मतलब गाने में वोकल बोलता है, तो उसको कैसे हम लोग लगाते हैं। तो उसको लगाने के लिए हम लोग सबसे पहले इसको कॉपी करेंगे और यहाँ पर हमने दस नंबर पर लगाया है तो सिंपली हम लोग ग्यारह नंबर पर लगाएंगे, कुछ ऐसा, ठीक है। और फिर से दोनों को मैं कॉपी कर दूंगा क्योंकि मुझे चार बार बोलवाना है, तो चार बार इसको लगाएंगे। फिर हम लोग बारह और तेरह पर लगा देंगे, कुछ इस प्रकार से। सुनिए, यहाँ तक हम लोगों ने लगा दिया। लगाने के बाद इसको साउंड को धीरे धीरे कम करने के लिए इस पर हम लोग ऑटोमेशन लगाएंगे। तो ऑटोमेशन लगाने के लिए आपको सबसे पहले स्टार्टिंग में लगा देना होगा यहाँ पर, क्योंकि हमारा दस नंबर से चल रहा है तो यहाँ पर लगाएंगे पहले इस टाइमलाइन को। उसके बाद से हम लोग इस पर क्लिक करेंगे और इसके जो वॉल्यूम है ये वाह, इस वॉल्यूम पर क्लिक करेंगे। उसके बाद से यहाँ पर थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे और ऐड ऑटोमेशन ट्रैक पे क्लिक करेंगे। ट्रैक पर क्लिक करने के बाद से कुछ इस प्रकार से ओपन होगा और उसके बाद से यहाँ से कट कर देंगे। कट करने के बाद से दोस्तों आप देख सकते हैं ये वाला एक बक्स आ गया। इसको हमको यहाँ से लेकर यहाँ तक लंबा कर देना है, क्योंकि यहाँ तक हमको ऑटोमेशन लगाना है, क्योंकि यहाँ तक हमको, यहाँ तक हमारा वोकल है चौदह नंबर के आसपास, ठीक है, चौदह नंबर तक यहाँ तक हमको ऑटोमेशन लगाना है। तो लगाने के लिए हमको सबसे पहले दस नंबर के सामने क्लिक करना होगा और ये रहा बॉक्स, इस पर क्लिक करके एडिट में जाएंगे। एडिट में जाने के बाद यहाँ पर आपको एक सफ़ेद का पतला सा यहाँ से लेकर यहाँ तक लाइन दिखाई दे रहा है, उसके सामने हम लोग क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं कि पीला का आपको धागा टाइप का देखने को मिल गया है, ये लाइनिंग है। इसको हमको क्लिक करके उसके ऊपर इसको बैठा देना है सही तरीके से। देख सकते हैं बैठा दिया। बैठाने के बाद से इसको हम छोटा करेंगे और जो हमारा चौदह नंबर ट्रैक था उसके सामने लाएंगे। चलिए, तो चौदह नंबर देख सकते हैं यहाँ पर है ये वाला, इसके सामने हम लोग इसको लाएंगे और इसके सामने जो नीचे वाला काला पट्टी है इसके सामने हम बैठा देंगे यहाँ तक। देख सकते हैं इसके सामने ये वाला बिंदु कुछ लगा देंगे, जैसे कि कुछ आप देख सकते हैं। तो इस प्रकार से कुछ ये बन जाएगा, जिससे कि हमारा जो वोकल है धीरे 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 यहाँ तक स्लो होते जाएगा। चलिए थोड़ा हम लोग सुन लेते हैं कि सच में कैसा काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। अगर इसको स्लो मैंने कर दिया, अगर इसको मैं प्ले करूँगा तो ये वाला जो वॉल्यूम नॉब है धीरे धीरे इसका साउंड कम होते जाएगा। चलिए सुनिए।
DJ A K Singh, DJ A K Singh, DJ A K Singh, DJ A K Singh.
तो दोस्तों आप सुन लिए, और यहाँ पर आप वॉल्यूम भी देख लिए कैसा धीरे धीरे साउंड कम हो रहा था। ठीक है, तो इस प्रकार से आप लोग इसका ऑटोमेशन लगा सकते हैं और गाने का वॉल्यूम धीरे धीरे यानी वोकल का जो वॉल्यूम है धीरे धीरे कम कर सकते हैं। अब कुछ लोग क्या करते हैं, अपने जो गांव का नाम है वो भी लगाते हैं, तो उसको कैसे लगाया जाता है। तो सेम टू सेम मैं क्या करूँगा, यहाँ पर क्लिक करूँगा और यहाँ पर क्लोन का ऑप्शन है, क्लोन करूँगा और जो नीचे वाला है इसको मैं डिलीट कर दूँगा, ये वाला वोकल, और यहाँ पर मैं अपना जो गांव का नाम है उसको सेट करूँगा, चाहे गांव का नाम या ज़िले का नाम, वो मैं यहाँ पर सेट करूँगा। तो चलिए यहाँ पर मैंने अपना ज़िले का नाम रखा है बना के,
A K Singh, Deoria Jila,
इसको मैंने लिया। इसको लेने के बाद से सेम टू सेम जैसे हम लोगों ने अपना वोकल बैठाया था उसी प्रकार से इसको हम बैठा देंगे। ठीक है, और ये वाला काट के इसकी लाइनिंग पे बैठा देंगे कि आगे पीछे ना हो। उसके बाद से इसको काट लेंगे। उसके बाद सिंपली उसी प्रकार से इसको कॉपी करेंगे और जैसे हम लोगों ने अपने वोकल को बैठाया था पहले उसी प्रकार से कॉपी करके इसको बैठा देंगे। देख लीजिए बैठा दिए। बैठाने के बाद से अब ये भी कैसा बजेगा सुनिए।
Deoria Jila, Deoria.
धीरे धीरे ये भी इसका वोकल साउंड कम होता जाएगा। अब इसको मुझे लगाना कहाँ है, क्योंकि सेम एक दोनों एक साथ हम बजाएंगे तो आपस में टकराएगा। उसको हमको लगाना है, ये वाला बक्स है ना, इसके अंदर आपको चार कोठे दिखाई दे रहे हैं, तो इसके ये वाला कट्ठा छोड़ के ये इसके सामने बैठाएंगे, ये यहाँ पर लगाएंगे इस बक्स के सामने, और इसको सिलेक्ट करेंगे, जूम करके इसको हम धीरे धीरे पीछे खींचेंगे और इसके सामने बैठा देंगे। देख सकते हैं बैठ गया। अगर इसको हम प्ले करें तो कैसा साउंड करेगा सुनिए।
DJ A K Singh, Deoria Jila, DJ A K Singh, Deoria Jila DJ AK Singh Deoria Jila DJ AK Singh
okay, तो ऐसे आपको बैठा लेना है। अब सिंपली आपको इसको कॉपी करना है। अब जहाँ जहाँ पर आपको इस वोकल को लगाना है वहाँ पर लगाते जाइए। तो कहाँ लगाना है आपको पता, मैंने बता दिया कि जहाँ से हमारा म्यूज़िक चल रहा है और जहाँ से पैटर्न चेंज होना है उसी के आसपास हम लोग लगाते हैं। जैसे कि यहाँ पर ये वा-, ये वाला यहाँ पर नहीं लगाएंगे, यहाँ पर लगाएंगे, यहाँ पर, ठीक है, क्योंकि यहाँ से हमारा पैटर्न चेंज हो रहा है और इफेक्ट्स भी लगा, लगा, लगा हुआ है, उससे पता आपको चल जाएगा कि हाँ कहाँ से लगाना है। इसको जूम करके सही से यहाँ पर सेट कर देंगे। आप सुनेंगे
DJ AK Singh Deoria Jila DJ AK Singh Deoria Jila
ऐसे मैंने लगा दिया, उसी प्रकार से आपको आगे भी लगा देना है। यहाँ पर मैं लगा दूंगा क्योंकि यहाँ पर फिर से पैटर्न चेंज हो रहा है। जैसे आगे हम सबसे फर्स्ट में हम लोगों ने लगाया, लगाया था उसी प्रकार से यहाँ पर भी लगेगा, लगा दीजिए। अब आप यहाँ पर तो लग चुका है। अगर आप गाने के लास्ट में भी लगाना चाहते हैं तो वो लगा सकते हैं। तो लगाने के लिए सिंपली आपको यहाँ पर पेस्ट कर देना होगा और इसको जूम करके यहाँ पर लगा दीजिए। अब इसको सुनिए,
DJ AK
इसको काम खाली इसका साउंड हम धीरे धीरे कम कर देंगे। अगर लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं, नहीं लगाना चाहते तो नहीं लगा सकते। आप सुनिए,
DJ AK Singh Deoria Jila DJ AK Singh Deoria Jila DJ AK Singh Deoria Jila
हो गया। अब इसको कैसे सेव करना है, तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर मैंने गाने का वॉल्यूम थोड़ा कम किया था। तो सिंपली हम लोग यहाँ पर क्लिक करेंगे और इसको डिफ़ॉल्ट पर यहाँ पर क्लिक करके जो लेवलर पर क्लिक करके यहाँ पर हम minus, minus, three D B रखेंगे, ठीक है। अगर आप नहीं रखना चाहते हैं तो डिफ़ॉल्ट रख सकते हैं, ठीक है। आप लोग मतलब गाने को सुनकर देख लीजिएगा कि इसका वॉल्यूम कम करना है या ज़्यादा करना है। कम करना अगर मांग रहा है कम करना तो कम कर दीजिए, नहीं तो आप डिफ़ॉल्ट रखिए, ठीक है। तो मेरे हिसाब से मुझे माइनस रखना है, थ्री डी बी। अब इसको सेव कैसे करना है, क्योंकि गाना हमारा ये कंप्लीट रिमिक्स हो चुका है, सब कुछ वोकल वोकल सारी चीज़ें लग चुके हैं, तो इसको सेव कर कैसे करना है। तो सेव करने के लिए सिंपली हम लोग यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर सेव का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो गाने का नाम है वो हम लोग डाल देंगे, ठीक है। तो जो भी आपके गाने के नाम है वो डाल दीजिए। जैसे, जैसे ये गाना है नचनिया कारण, तो मैं लिख दूंगा मैंने लिख दिया नचनिया कारण। लिखने के बाद से अब यहाँ पर सिंगर का यहाँ पर इस, इस प्रकार से लगा के इसके बाद सिंगर का नाम लिख देंगे। जैसे यहाँ पर लिखा था खेसारी लाल यादव। उसके बाद से फिर से हम लोग इसके डैश डाल देंगे और उसके बाद से यहाँ पर लिख देना डीजे सॉन्ग या डीजे रीमिक्स जो भी आप लिखना चाहते हैं। उसके बाद से आप, आप अपना नाम यहाँ पर डाल दीजिए, जैसे मैं यहाँ पर डाल दे रहा हूँ। उसके बाद से यहाँ पर लगा के यहाँ पर लगा के इसको मैं अपना कोस्ट में डाल देता हूँ, क्योंकि मेरा देवरिया ज़िला यूपी ये वाला देवरिया ज़िला का मैं रहना वाला, तो इस प्रकार से मैंने डाल दिया अपना नाम कुछ इस प्रकार से रख दिया। उसके बाद से आपको यहाँ पर डाउन पे क्लिक करना है। डाउन पे क्लिक करने के बाद से कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आ जाएगा। तो सबसे पहले आपको एफ एल पी पर सेलेक्ट करना है और सेव करना है। F L P F L P save हो जाने के बाद से आप इस एफ एल पी को कहीं पर भी यूज कर सकते हैं, जब मन करे जब इसके अंदर कुछ चेंजिंग कर सकते हैं। अब इसको गाने को कैसे सेव करना है, तो गाने को सेव करने के लिए फिर से हम लोग सेव पर सेव पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर एम पी थ्री पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर सेव जो लिखा है इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर हाई क्वालिटी पर क्लिक करके रिडायरेक्ट पर क्लिक करेंगे। रिडायरेक्ट पर क्लिक करने के बाद से आपका ये गाना यहाँ पर सेव होने लगेगा, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो इस प्रकार से आप लोग अपने किसी भी गाने में नाम लगा सकते हैं, अपने नाम का वोकल बना सकते हैं और <laughs> डीजे सॉन्ग बना सकते हैं और सेव कर सकते हैं। अब ये गाना सेव हो चुका है, तो चलिए देखने के लिए यहाँ पर शो इन ब्राउज़र पे क्लिक करना होगा। उसके बाद से यहाँ पर आप देख सकते हैं ये गाना आपका यहाँ पर सेव हो चुका है। उसके बाद से आप गाने को सुनिए, कहीं अपलोड करना है तो अपलोड कीजिए या शेयर कीजिए। तो इस प्रकार से दोस्तों आप लोग किसी भी गाने को रिमिक्स कर सकते हैं और अपने वोकल लगा सकते हैं। तो वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कीजिए, इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कीजिए। आपके मन में कोई भी सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ना भूलें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।